दोस्तो 16 मई 2022 में लगने वाला है साल का पहला चंद्र ग्रहन इंचे राशियों पर होगी धनकी वर्षा इंचे राशियों के जातक बन जाएंगे माला माल सफलता चुमेगी कदम चमक चाएंगे किस्मत के सितारे शास्त्रों और जोति शास्त्र में चंद्र ग्रहन का बहुत ही महत्तव है जोति शास्त्र के अनुसार चंद्र ग्रहन तब होता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच प्रित्विया जाती है साल 2022 का चंद्र ग्रहन जल्दी लगने वाला है 30 अप्रेल शनिवार को विशाख मवस्या पर साल के पहले सूरे ग्रहन के 15 दिनों बाद 16 मई सोमवार को साल का पहला चंद्र ग्रहन लगने जा रहा है ये ग्रहन विशाख की बुद्ध पुर्णिमा पर लगेगा आज हम आपको विशाक बुर्द पुर्णिमा पर लगने वाले इस चंदर ग्रहन के बारे में विस्तार से बताएंगे तो इसलिए वीडियो को एंड तक सरूर देखना क्योंकि चंदर ग्रहन के बारे में बताने के साथ साथ हम आपको बताएंगे उन भाग्यवान राशियों के बारे में जिन पर इस चंदर ग्रहन का बहुत ही शुबसर पढ़ने वाला है जिस दिन चंदर ग्रहन पढ़ता है उस दिन कई नियमों का पालन करना अवश्य होता है चंदर व्यक्ति के केरियर, सहन शक्ती, जीवन शक्ती, इच्छा शक्ती, मान समान, राज योग, प्रापत आदी का कारक भी होता है और धार्मिक ध्रिष्टी से चंदर पर ग्रहन लगना अशुब माना जाता है जीवती शास्तर के अनुसार चंदर ग्रहन पूरी 12 राशियों पर अपना अच्छा या बुरा असर डालता है दोस्तो साल का पहला चंदर ग्रहन 16 मई को लगेगा ये आंशिक चंदर ग्रहन होगा भारतिय समय के अनुसार इसकी शुरुवात 16 मई सुबह 7 बच कर 2 मिनट में होगी और इसकी समापती दोपहर 12 बच कर 20 मिनट पर होगी ये पूर्ण चंदर ग्रहन होगा जिसकी 5 घंटे और 17 मिनट तक उपस्तिती होगी दोस्तो ये चंदर ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा भारत में इसका सुतक काल मान्य नहीं होगा लेकिन इसका जोती शियासर राशियों पर अवश्य पड़ेगा आपके जीवन पर भी पड़ेगा इसलिए इसे आप नजर अंदाज पिल्कुल न करें ये चंदर ग्रहन खास कर दक्षिन पश्चिम और अमेरिका अंटार्टिका में दिखाई देगा दोस्तो ये चंदर ग्रहन मेश राशी तथा भणी नक्षत्र में लगेगा मेश राशी का स्वामी मंगल ग्रह है इसलिए भी इस ग्रहन का महत तब और बढ़ चाता है। ग्रहन की घटना धारमेक और वेग्यानिक नजरिये से बहुत ही खास मानी जाती है। आपको बता दें कि किसी भी ग्रहन के दौरान कोई भी शुबकारे नहीं किये जाते। भगวान की पूझा भी नहीं की जाती। दोस्तों जोती शास्तर के अनुसार चंदर ग्रहन के दौरान कई प्राकटिक आपदाएं भी आती हैं जिसका असर सीथे तोर पर मनुश्य पर पड़ता है। तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि चंदर ग्रहन के दौरान क्या भूलवश भी नहीं करना चाहिए। ग्रहन काल में आइना बिल्कुल ना देखें। इससे नकरात मकताब बढ़ जाती है। चंद्रेग्रहन के दौरान खाने में तुल्ची के पत्ते डाल कर भोजन करना चाहिए, इस दिन जितना ज्यादा हो सके शिरी हरी का पाट करें, हनुमान चलीसा कजाप करें, राम नाम कजाप करें, इस दिन मानस पुझा मंत्र जाप तथा भजन आदि जरूर करें, भोजन करें चंद्रग्रहन के दौरान गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतनी चाहिए खास कर गर्भवती महिलाओं को राम नाम का जाप अवश्य ही कर लेना चाहिए इससे आपके शिशु पर जो कश्च होगा वो दूर हो जाएगा चंद्रग्रहन के दौरान कोई भी मांगलिक कार्या ना करें इस समय मंदिर के कपाट भी बंद कर दिये जाते हैं इस दौरान यात्रा को टाल दें चंद्रग्रहन के दौरान शिंगार मेकाप आदी ना करें भोग विलाज से दूर रहें ग्रहन काल में मास मंदिरा का सेवन कत करें चंद्र ग्रहन के दौरान जब आपको किसी जरूरी काम के लिए बाहर जाना पड़ जाए तब ऐसे में 21 बार शिव शिव का जाप पवश्य कर लें फिर आप बाहर जा सकते हैं दोस्तों चंद्र ग्रहन समाप्त होने के बाद स्नान अवश्य कर लें नहीं तो आपके प्रबल होता है दोस्तों अब जानते हैं वो ऐसी कौन सी छे राशियां हैं जिन पर चंद्र ग्रहन बहुती अच्छा प्रभाव डालने वाला है यह चंद्र ग्रहन उनके लिए लगी साबित होगा खास कर छे राशियां ऐसी हैं जो इस चंद्र ग्रहन के असर के कारण सु मतकारिक रूप से तरक्की होनी शिरू हो जाएगी, ये चंदर ग्रहन इनके लिए लखी साबित होगा, बहुती लापधायक पर ना मिलने वाले हैं, दोस्तों सबसे पहली भाग्यशारी राशी है मेश राशी, मेश राशी में ही ये चंदर ग्रहन लगने वाला है, जो की बह पुचानक कहीं से धन की प्राप्ती संभव है नए व्यपार की शुरुवात या व्यपार में उन्नती और विस्तार कर सकते हैं नए रिष्टे आएंगे लोगों से मेल मिला बढ़ेगा जिस कारण उपलब्धियां प्राप्त होंगी यह चंद्रग्रहन आपके लिए लग्की साबित होगा और घर परिवार में सुख शान्ती का पूर्ण महाल रहेगा दोस्तो अगली भागेशाली राशी है कन्या राशी कन्या राशी के जातक इस चंद्रग्रहन के आसपास के समय में एक अजीब सकरात्मक बदलाव को मैसूस करेंगे धन की चिंता पूरी तरह से मि समर्थन मिलेगा धन आगमन के नए स्तोत्र सामने आ सकते हैं दोस्तो अगली लखी राशी है मीन राशी मीन राशी के चातकों को ये चंद्रग्रहन सभी परिशानियों से बहार निकाल लेगा खुद को तनाव मुक्च महसूस करेंगे मन में प्रसंता बढ़ जाएगी आप दसान सुख और कारयों में सफलता मिलेगी और प्रभावशारी लोगों से संबंध मश्भूत होंगे द्हानियों में घक्ति मैं व्रिदी होगी सुख सुविधाओं में व्रिदी होगी घकातके तरी साल वालका मेरे लिए अगर आप कही निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको बहुत सारी सफलताई मिलेंगी नए रिष्टेदार बनेंगे रिष्टे बनेंगे लोग प्रियता बढ़ेगी ऐसे में आपके दुश्मन आप से जलेंगे आपको धन की प्राप्ति भी होगी यात्रा के योग भी बनत है तो यह लड़ाई जगरे जल्द ही समाप्त होने की तादार में हैं दूस्तो अगली राशी है सिंग राशी वाले जातक इस चंदरग्रहन में सावधान रहें सिंग राशी वालों को धन की हानी हो सकती है कहीं पर भी पैसा लगाने से पहले सोच लें किसी भी अजनबी प तो आप निभाएंगे हाला कि जिम्मेदारियां घर में बढ़ सकती हैं समझदारी से काम लेना होगा वानी में मिठास रखनी होगी और कोई भी कारे करना हो उसे सोच विचार कर करें दोस्तो अगली भागिशाली राशी है मक्र राशी इस राशी वालों के लिए चंदर ग्र लेकिन याद रहें आपके लिए कुछ ऐसी साफधानिया हैं जो आपको बरतनी चाहिए जैसे की वानी में मिठास लाएं लेन देन के मामलों में किसी पर भी विश्वास ना करें उधार कर्ज देने से बचें खुल मिलाकर ये चंदर ग्रहन आपके लिए बहुत ही लखी सा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद